आप सभी विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत, हार्दिक अभिनंदन। प्रिय विद्यार्थियों, बीए पार्ट सेकंड यानी b a 2nd year का राजनीति विज्ञान का सेकंड पेपर भारतीय राजव्यवस्था, इसमें आज हम पढ़ेंगे लोकसभा। लोकसभा का पहला भाग पढ़ेंगे, यानी लोकसभा के दो पार्ट होंगे। दो पार्ट में हम पूरी लोकसभा से संबंधित कंप्लीटली देख लेंगे। इससे पहले हमने संसद को पढ़ा था, संसद में संसद की शक्तियां, संसद के कार्य जो हमने पढ़े थे। तो अब हम पढ़ेंगे संसद के जो दोनों सदन है, लोकसभा और राज्यसभा। तो लोकसभा का आज हम पहला भाग पढ़ेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और क्वेश्चंस भी इसमें से आ जाते हैं, तो इसलिए आप इसको अच्छे से देखें और पूरा क्लियर हो जाए। आपको कैसा लगता है, कितना समझ में आता है, जरूर मुझे बताइएगा। तो आइए देखते हैं लोकसभा के बारे में। तो देखिए, संघीय संसद का जो निम्न सदन है या जिस जो लोकप्रिय सदन है उसे लोकसभा नाम दिया गया। तो यहीं से एक प्रश्न बन जाता है, संसद का लोकप्रिय सदन किसे कहा जाता है? लोकप्रिय सदन लोकसभा को कहा जाता है। जैसे एक अधिनियम बना था गोवा दमन और दीव पुनर्गठन अधिनियम 1987, इसके द्वारा लोकसभा की जो सदस्य संख्या है उसका इस प्रकार रखा गया था कि ज्यादा से ज्यादा, ये अधिकतम है, यानी लोकसभा की अधिकतम संख्या है वो कितनी हो सकती है? 552 हो सकती है। कैसे हो सकती है? राज्यों के निर्वाचन क्षेत्रों से, मतलब स्टेट से 530 सदस्य अधिकतम है, केंद्र शासित क्षेत्रों से 20 सदस्य अधिकतम बताया गया है और मनोनीत सदस्यों की संख्या 2 है, यानी टोटल कुल मिलाकर के 552 हो सकती है इस अधिनियम के अनुसार 1987 में जो अधिनियम बना था। अभी वर्तमान में अपने 545 आते हैं, 545 या 543 चयनित होकर के और 2 एंग्लो इंडियन, यानी लगभग 545 जो है सदस्य आते हैं। वैसे आपको यदि कहीं ऑथेंटिक बुक में अलग रेफरेंस लगता है तो आप अपने हिसाब से उसे देख सकते हैं, 543 प्लस 2। अब क्या होता है कि ये जो इनकी संख्या की बढ़ोतरी करने के लिए जो आयोग है उसे परिसीमन आयोग है। और परिसीमन परीक्षा में यह प्रश्न पूछा जा सकता है कि परिसीमन आयोग की व्यवस्था कौन से अनुच्छेद में, तो वो संविधान के अनुच्छेद 82 में लिखा हुआ है। परिसीमन आयोग का काम क्या है? परिसीमन आयोग का क्या काम है? अनुच्छेद 82 में लिखा हुआ है कि प्रत्येक जनगणना के बाद परिसीमन आयोग संसद के आदेश अनुसार निर्वाचन क्षेत्रों के प्रतिनिधित्व में आवश्यक परिवर्तन करेगा। यानी जैसे प्रत्येक जनगणना हुई है, जैसे 2011 की जनगणना हो गई, तो 2011 की जनगणना, उसके बाद 2001 की जनगणना, जितनी भी जनगणना है उस जनगणना के बाद में परिसीमन आयोग को संसद यह आदेश देता है कि आप निर्वाचन क्षेत्रों में निम्न प्रकार से परिवर्तन करें। यानी प्रत्येक जो है, प्रत्येक पर कितने प्रतिनिधित्व पर या कितने व्यक्तियों का प्रतिनिधित्व एक व्यक्ति पर रखा जाएगा। तो इसमें यदि कोई संख्या में लोकसभा में या राज्यसभा में कोई सांसद की वृद्धि होती है तो वो कमी वृद्धि की जाती है या कमी होती है कमी की जाती है। तो 42वां जो संवैधानिक संशोधन हुआ था, 42वां संविधान संशोधन 1976 में, उसमें क्या हुआ था कि अनुच्छेद 82 में संशोधन किया गया था। अनुच्छेद 82 जो परिसीमन आयोग से संबंधित है। प्रश्न यह आ सकता है कि अनुच्छेद 82 का संबंध किससे है? अनुच्छेद 82 में परिसीमन आयोग का वर्णन है। तो उसमें संशोधन में यह लिखा गया कि लोकसभा और राज्य विधानसभाओं के निर्वाचन क्षेत्र 2001 ईस्वी तक वहीं रहेंगे जो 1971 की जनगणना के आधार पर निर्धारित है। 42वें संविधान संशोधन में यह बात हुई थी कि 2001 की जो जनगणना थी 2001 तक वही रहेंगे जो 1971 की जनगणना के अनुसार, 1971 में जो जनगणना हुई उसके अनुसार जो परिसीमन किया गया अर्थात लोकसभा सदस्यों की राज्यसभा सदस्यों की संख्या निर्धारित की गई तो वैसे ही रहेगी। ये 1971 की जनगणना के अनुसार वह 2001 तक, ठीक है। फिर 84वां संविधान संशोधन हुआ जिसको 91वां संविधान संशोधन विधेयक कहा जाता है। मतलब विधेयक तो 91वां था लेकिन संविधान में संशोधन 84वां हुआ और वो हुआ था आपके 2002 में। 84वां संवैधानिक संशोधन 2002 जो हुआ था उसमें यह लिखा गया कि लोकसभा में कुल स्थानों और राज्यवार प्रतिनिधित्व की संख्या 2026 तक यथावत रखने का निर्णय किया गया। यानी यूं कह सकते हैं कि 2026 तक भी 1971 की जनगणना है उसके अनुसार ही रखा गया, मतलब 2026 अब आने वाला है तो 2026 तक तो वही रहने हैं। अर्थात जब एक बार तो ये चुनाव होंगे तो उसमें भी किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं होगा। चलो इसके बाद आता है 61वां संविधान संशोधन जो कि 1988-89 में हुआ था। 61वां संविधान संशोधन 1988-89 में हुआ था और उसके अनुसार एकल सदस्यीय रखे गए सारे निर्वाचन क्षेत्र वो एकल सदस्यीय, मतलब निर्वाचन क्षेत्रों में एक ही सदस्य का चयन के संबंधित रखा गया। तो एकल सदस्यीय निर्वाचन क्षेत्र का संबंध किस संविधान संशोधन से? 1988-89 या 61वां संविधान संशोधन कब हुआ? 1988-89। ठीक है। और ये निर्वाचन क्षेत्र इस प्रकार निर्धारित किए जाएंगे कि लोकसभा का एक सदस्य कम से कम 5 लाख सदस्यों का प्रतिनिधित्व करे। कितने लोगों का? 5 लाख लोगों। एक जो लोकसभा क्षेत्र का व्यक्ति है जो है 5 लाख लोगों का प्रतिनिधित्व करे, इस प्रकार लिखा गया। अब प्रतिनिधित्व का अनुपात है वो अनुच्छेद 81 में लिखा हुआ है। प्रतिनिधित्व का अनुपात कौन से अनुच्छेद में लिखा हुआ है? 81 में लिखा हुआ है। संविधान में यह उल्लेख है कि प्रतिनिधित्व का अनुपात यथासंभव समस्त देश में समान रखने का प्रयत्न किया जाएगा। प्रतिनिधित्व अनुपात क्या है कि अनुच्छेद 81 में लिखा गया है कि प्रत्येक देश अर्थात सारे देश में, पूरे भारत में प्रतिनिधित्व यानी सभी लोग जो है, जितने भी सांसद है वो 5 लाख व्यक्तियों का प्रतिनिधित्व करे, ऐसा प्रयत्न किया जाएगा। लेकिन ये बात उन राज्यों और संघीय क्षेत्रों में लागू नहीं होगी जिनकी जनसंख्या ही 60 लाख से कम है। अर्थात जहां की जनसंख्या 60 लाख से कम है उनके लिए अनुच्छेद 81 का नियम लागू नहीं है।
ठीक है, अब जैसे मान लो लोकसभा में आरक्षण की बात करें, SC ST जो है अनुसूचित जाति और जनजाति, ये अनुच्छेद 330 में है। लोकसभा में SC ST के आरक्षण से संबंधित जो अनुच्छेद है वो कौन सा है? अनुच्छेद 330। इसमें अनुसूचित जातियों और जनजातियों के लिए ये लिखा गया है कि इनके आरक्षण के संबंध में जो व्यवस्था की गई है उसका संबंध है 330 से। क्या है? 330 से संबंध है। प्रश्न आ जाता है कि निर्वाचक और सदस्यों की योग्यता क्या है? निर्वाचक मतलब वोटर, भारत में वोटर की क्या योग्यता है, और लोकसभा के जो सदस्य बनना चाहते हैं जिनको हम एमपी कहते हैं, तो एमपी के लिए क्या योग्यता है, यानी कौन से व्यक्ति एमपी बन सकते हैं, कौन से जो है वोटर बन सकते हैं। तो सबसे पहले हम मतदाता की योग्यता को जाने तो भारत के नागरिक होना चाहिए जिनकी आयु 18 वर्ष से अधिक होनी चाहिए, 18 वर्ष या 18 वर्ष से अधिक, पहली बात। दूसरी बात, पागल नहीं होना चाहिए, दिवालिया नहीं होना चाहिए, और जिन्हें संसद के कानून द्वारा किसी अपराध, भ्रष्टाचार या गैर कानूनी व्यवहार कर मतदान से वंचित नहीं किया गया हो। तो ये दोनों शर्तें जो पूरी करता है वह व्यक्ति अपने देश का वोटर हो सकता है, उसे किसी यानी वो अपना मतदान कर सकता है। अब लोकसभा सदस्य जो है यानी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट एमपी जिनको हम कहते हैं, उनके लिए योग्यताएं हैं। प्रश्न यहां से आ सकता है कि लोकसभा सदस्य की योग्यताएं लिखिए। तो पहली बात है वो व्यक्ति भारत का नागरिक होना चाहिए, उसकी आयु 25 वर्ष या इससे अधिक होनी चाहिए। तो उसकी आयु कितनी है? 25 वर्ष। अब लोकसभा में से ही जो व्यक्ति लोकसभा जो एमपीज होते हैं वही क्या बनते हैं? प्रधानमंत्री बनते हैं। तो प्रधानमंत्री की यदि मान लो आयु पूछी जाए कि प्रधानमंत्री न्यूनतम आयु कितनी हम मान सकते हैं, 25 ही मानेंगे, क्योंकि इसमें जो यानी जो एमपी जो है वो भी 25 वर्ष का एमपी बनता है और उनमें से ही प्रधानमंत्री बनाया जाता है। तीसरी बात है, भारत सरकार अथवा किसी राज्य सरकार के अंतर्गत वह किसी लाभ का पद धारण किए हुए नहीं होना चाहिए, यानी किसी लाभ के पद पर वो अगर है तो उसे त्याग पत्र देना होगा। वह किसी न्यायालय द्वारा दिवालिया नहीं ठहराया गया हो, पागल नहीं हो। चार योग्यताएं उसमें रखने वाला व्यक्ति जो है वो लोकसभा का चुनाव लड़ सकता है, लोकसभा की सदस्यता के लिए चुनाव लड़ सकता है। अगर मान लो प्रश्न आ जाए कि जनप्रतिनिधित्व अधिनियम क्या है जो 1951 में बना था, एक पहला प्रश्न तो यही बन जाता है कि जनप्रतिनिधित्व अधिनियम कब बना, तो वो कब बना था? 1951 में। संसद ने जनप्रतिनिधित्व अधिनियम पास करके संसद के सदस्यों की और योग्यताएं निर्धारित की है। संसद सदस्य जो ऊपर है वो तो योग्यताएं सामान्य योग्यताएं हैं। इसके अलावा 1951 में अधिनियम पास करके और संसद ने ये बनाया था अलग से, उसमें क्या लिखा हुआ है? उसमें यह लिखा हुआ है कि जैसे SC ST जनजाति यानी अनुसूचित जाति और जनजाति, इनसे संबंधित अगर जो सुरक्षित स्थान है जहां पर आरक्षित है, अर्थात MP के जो कुछ स्थान है वो आरक्षित है, तो वो आरक्षित स्थान या उनके लिए यह आवश्यक है कि वो संबंधित जाति का होना चाहिए, अर्थात SC से संबंधित तो वो SC का होना चाहिए, ST के लिए आरक्षित है वो ST का ही होना चाहिए सदस्य हो, और ये व्यक्ति भारतीय क्षेत्र में किसी स्थान से अनुसूचित जाति या जनजाति के सदस्य हो सकता है। अब वो SC ST जो है भारत में कहीं से भी व्यक्ति हो सकता है, वो MP के लिए चुनाव लड़ सकता है, लेकिन होना चाहिए वो SC, जैसे ST के लिए ST का होना चाहिए, SC के लिए SC का होना चाहिए। ठीक। दूसरी योग्यता इस प्रतिनिधित्व अधिनियम में दूसरी एक योग्यता और रखी है कि असम की जनजाति में सुरक्षित स्थान के लिए उम्मीदवार जो है वो उसी संसदीय क्षेत्र का होना चाहिए, उसी जनजाति का होना चाहिए और उसी निर्वाचक क्षेत्र का निर्वाचक होना चाहिए, यानी किसी अन्य निर्वाचक क्षेत्र का हो सकता है, उसी जिले का, यानी जहां से वो MP खड़ा हो रहा है, तो MP खड़ा हो रहा है तो उस जिले में कहीं से भी वो निर्वाचक क्षेत्र का व्यक्ति हो सकता है, संसदीय क्षेत्र वही होना चाहिए, तो वो व्यक्ति यानी असम की जनजाति के लिए है। अन्य जो जितने भी स्थान है उन उम्मीदवारों के लिए भारत में किसी भी संसदीय निर्वाचन क्षेत्र का निर्वाचक होना आवश्यक है, अर्थात किसी भी निर्वाचन क्षेत्र में से उसका नाम मतदाता सूची में होना चाहिए, यानी भारत में वो कहीं से भी खड़े हो सकते हैं। निर्वाचन संबंधी अपराध के लिए दोषी पाए गए व्यक्ति की निर्वाचन आयोग द्वारा एक निश्चित समय अथवा जीवन भर के लिए संसद का चुनाव लड़ने के लिए अयोग्य घोषित किया जा सकता है। निर्वाचन आयोग जो है वो एक व्यक्ति को उसका अपराध देख करके, यानी वो अपराध कौन सी श्रेणी का है, तो निर्वाचन आयोग को यह अधिकार है कि उसे जीवन भर संसद के चुनाव लड़ने से मना किया जा सकता है, खारिज किया जा सकता है अथवा कुछ समय के लिए भी किया जा सकता है। इस प्रकार की योग्यताएं रखी गई है। इसके अलावा पांचवी एक बात और लिखी हुई है कि अगर उसने किसी अपराध के लिए 2 वर्ष की सजा नहीं पाई हो और उसे जेल से छूटे हुए 5 वर्ष से अधिक हो गई, वो व्यक्ति भी लड़ सकता है जो जेल से छूट करके 5 वर्ष जिसे हो गए हैं और वो 2 वर्ष से अधिक सजा उसको नहीं हुई है। ठीक है। एक, उसे सरकार से संबंधित किसी ठेके में हिस्सेदार नहीं होना चाहिए और न ही सरकार से संबंधित किसी कारखाने में उसका हित होना चाहिए, यानी वो लाभ के पद पर नहीं होना चाहिए। उसे बेईमानी या राजद्रोह के कारण सरकारी नौकरी से नहीं निकाला गया, उस पर राजद्रोह का मुकदमा नहीं होना चाहिए। और इसी प्रकार यानी उस अपराध के 5 वर्ष बाद ही, यानी ये जो राजद्रोह का अपराध या जैसे सरकारी नौकरी से निकाला गया और खारिज किया गया, तो वह व्यक्ति 5 वर्ष बाद ही संसद सदस्यता के लिए चुनाव लड़ सकता है। तो ये प्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 की बातें हैं।
एक जनप्रतिनिधि अधिनियम 1951 में संशोधन हुआ था 1988। वो क्या हुआ था? उसमें यह हुआ था कि आतंकवादी गतिविधि, तस्करी, जमाखोरी, मुनाफाखोरी, खाद्य पदार्थों, दवाओं में मिलावट करने वाले, विदेशी मुद्रा अधिनियम का उल्लंघन करने वाले, महिलाओं के खिलाफ अपराध करने वाले व्यक्तियों को भी चुनाव लड़ने के अयोग्य माना जाएगा। यानी ये 1988 में आया था। अगर हम लोकसभा के बारे में पढ़े, लोकसभा का कार्यकाल, वैसे सामान्यतः लोकसभा का कार्यकाल कितना है? 5 वर्ष का। लेकिन प्रधानमंत्री के परामर्श के आधार पर राष्ट्रपति लोकसभा को समय से पहले भी भंग कर सकता है और ऐसा अपने भारत में 9 बार हो चुका है। कितनी बार हो चुका है? 9 बार हो चुका है। 1970 में, 77 में, 79 में, 84 में, 89 में, 91 में, 97 में, 99 में, 2004 में। ये जो है लगभग 9 बार लोकसभा है वो कार्यकाल से पहले भंग की जा चुकी है। इसके अलावा लोकसभा के कार्यकाल में वृद्धि का नियम भी है जो 1976 में हुआ था। अगर संकट काल आ जाता है, आपात की स्थिति आ जाती है, तो संसद कानून बना करके लोकसभा का कार्यकाल बढ़ा सकती है और वो लोकसभा का कार्यकाल एक वर्ष में एक बार में एक वर्ष से ज्यादा नहीं बढ़ेगा, एक बार में एक वर्ष का ही बढ़ा सकती है। 1976 में लोकसभा का कार्यकाल 2 बार बढ़ाया गया, एक एक वर्ष के लिए 1976 में। तो ये इंपॉर्टेंट चीज है कि लोकसभा का कार्यकाल 2 बार या लोकसभा का कार्यकाल कब बढ़ाया गया, तो 1976 में बढ़ाया। लोकसभा यानी समय से पूर्व कितनी बार भंग की गई? कि 9 बार भंग की गई। बात आती है लोकसभा के अधिवेशन की, तो लोकसभा के अधिवेशन राष्ट्रपति द्वारा बुलाए जाते हैं। प्रश्न आ जाता है लोकसभा का अधिवेशन कौन बुलाता है? कौन बुलाता है? राष्ट्रपति बुलाता है और वही स्थगित करता है। इसके संबंध में नियम यह है कि लोकसभा की एक बैठक की अंतिम तिथि और दूसरी बैठक की प्रथम तिथि में 6 माह से अधिक का अंतर नहीं होना चाहिए। देखिए यहां से पूछा जा सकता है कि जो लोकसभा की बैठकों में अंतर कितना होना चाहिए? 6 महीने। यानी कहने का अर्थ है कि 6 माह के अंतराल से लोकसभा का अधिवेशन, लोकसभा की बैठक होनी चाहिए। अब लोकसभा में जो मान लो गणपूर्ति है, जिसको हम कोरम कहते हैं, मतलब कितने व्यक्ति उपस्थित होना अनिवार्य है, और वो है 10वां भाग, 1/10। जैसे मान लो लोकसभा में कितने सदस्य हैं? 543 सदस्य है या 545 सदस्य हैं, तो इसमें से 545 का 1/10 किया जाए तो लगभग 55 व्यक्ति जो है उपस्थित है, तो इसका मतलब वो गणपूर्ति में कोरम पूरा है। 55 व्यक्ति यहाँ उपस्थित है, इसका मतलब कोरम पूरा है। और वैसे लोकसभा के सदस्य होते हैं वो किसी न किसी दल के सदस्य होते हैं, इसलिए दल का लीडर यदि उन्हें कहता है, क्योंकि एक दल जो होता है उस दल को यानी विजेता होने के लिए उसे काफी <clears throat> सीटें जीतनी पड़ती है, तो इसका मतलब है कि 1/10 से तो हमेशा ज्यादा ही रहता है, तो कोरम पूर्ति तो हो जाती है, ऐसा कोई बात नहीं है। प्रश्न आ जाता है कि संसद के सदस्यों के विशेषाधिकार लिखिए। संसद के सदस्यों के विशेषाधिकार, संसद सदस्य जो है उनके विशेष अधिकार में पहली है भाषण की स्वतंत्रता। क्या है? भाषण की स्वतंत्रता। संसद का नियम और आदेशों की पालना करते, ऐसा नहीं है कि जैसे कैसा भाषण देते, ऐसा नहीं है। संसद के नियमों की, आदेशों की पालना करते हुए सदस्यों को संसद में भाषण देने की या भाषण की स्वतंत्रता है। और संसद अथवा किसी भी समिति में कही गई बात या दिए गए किसी मत के संबंध में सदस्य के विरुद्ध किसी न्यायालय में किसी प्रकार की कार्रवाई नहीं की जा सकती। यानी जो अपना विचार रखता है वो संसद के नियमों और आदेशों की पालना के अनुरूप है तो उस पर किसी प्रकार की कोई कार्रवाई नहीं होती है। दूसरा है बंदी नहीं बनाए जाने का अधिकार। संसद सदस्यों का दूसरा अधिकार है बंदी नहीं बनाए जाने का अधिकार। तो संसद का सदस्य या संसद का अधिवेशन प्रारंभ होने के 40 दिन पहले और 40 दिन बाद, 40 दिन पहले और 40 दिन बाद तक जो है किसी भी प्रकार का कोई भी सदस्य फौजदारी अपराधों के अलावा बंदी नहीं बनाया जा सकता। फौजदारी अपराधों के लिए तो बंदी बनाया जा सकता है, लेकिन फौजदारी अपराध के अलावा जो सिविल अपराधों हैं उनके लिए उसे बंदी नहीं बनाया जा सकता। और फौजदारी अपराधों के लिए गिरफ्तारी की सूचना तुरंत अध्यक्ष को देना होता है। फौजदारी अपराध कोई सिद्ध होता है किसी सदस्य के बारे में तो उसकी सूचना किसको देना अनिवार्य होता है? अध्यक्ष को देना होता है, लोकसभा अध्यक्ष को। और किसी भी सदस्य को सदन के क्षेत्र में बिना अध्यक्ष की आज्ञा के गिरफ्तार नहीं किया जा सकता। अध्यक्ष की आज्ञा के बिना गिरफ्तार नहीं किया जा सकता, ये अधिकार भी उनका है। तो ये दो अधिकार है लोकसभा सदस्यों का। लोकसभा के पदाधिकारियों में एक तो अध्यक्ष होता है, एक उपाध्यक्ष होता है। और अनुच्छेद 93 में ये बात लिखी हुई है। अनुच्छेद 93 में क्या लिखा हुआ है कि लोकसभा स्वयं अपने सदस्यों में से एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष का निर्वाचन करेगी। ठीक है, अगर मान लो अध्यक्ष को त्यागपत्र देना हो तो वो देता है उपाध्यक्ष को, उपाध्यक्ष को त्यागपत्र देना हो तो वो भेजता है अध्यक्ष को। यूं कह सकते हैं कि अध्यक्ष तो उपाध्यक्ष के पास और उपाध्यक्ष अध्यक्ष के पास, अगर वो त्यागपत्र देना चाहे तो। अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को पद से पहले भी हटाया जा सकता है और हटाने के लिए विशेष विधि भी है। लोकसभा के तत्कालीन सदस्यों के बहुमत से इस प्रकार का प्रस्ताव तभी पेश हो सकेगा जबकि इस प्रकार के प्रस्ताव को पेश करने के लिए कम से कम 14 दिन पूर्व सूचना देनी पड़ती है। यानी अध्यक्ष को हटाने के लिए 14 दिन पहले उसे सूचना देनी होती है और वो अपना पक्ष भी रख सकता है। तो 14 दिन पहले उसे सूचित करना जरूरी है, तब इस प्रकार का प्रस्ताव पारित होता है। अगर प्रस्ताव पारित हो जाता है तो उसे हटना ही पड़ता है। लोकसभा अध्यक्ष के कार्य और शक्तियां, ये प्रश्न आ सकता है, बड़े वाला प्रश्न।
तो लोकसभा अध्यक्ष के कार्य और शक्तियां, एक छोटा प्रश्न ये बन जाता है कि वो उन शक्तियों का विस्तृत उल्लेख कहाँ है, तो वह है संसदीय प्रक्रिया तथा कार्य संचालन के नियम 1950 में लिखा हुआ है। अध्यक्ष की शक्तियां और उनका विस्तृत उल्लेख है संसदीय प्रक्रिया और कार्य संचालन नियम 1950 उसमें लिखा हुआ है। अब उसमें क्या क्या शक्तियां हैं देखिए। पहली बात, विभिन्न विषयों के संबंध में वाद विवाद और राष्ट्रपति के उद्घाटन भाषण के उत्तर में दिए जाने वाले भाषणों की समय की अवधि। तो पहली बात यह है कि जो वहां पर भाषण देते हैं, भाषण की अवधि निर्धारित करने का काम कौन करता है? अध्यक्ष ही करता है। दूसरी बात, सदन के नेता से परामर्श करके सदन का कार्यक्रम निश्चित करता है। सदन के जो नेता हैं, मुख्य नेता है, यूं कह सकते हैं प्राइम मिनिस्टर के सकते हैं, सदन के जो नेता है उनसे सलाह मशविरा करके और वो कार्यक्रम निश्चित करता है। प्रश्नों को स्वीकार अथवा नियम विरुद्ध होने पर अस्वीकार करता है। कोई भी प्रश्न यदि पूछा जाता है तो वो प्रश्न स्वीकार करने योग्य है अथवा नहीं है, अगर नियम विरुद्ध है तो वो अस्वीकार करने का काम भी कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष करता है। कार्य स्थगन प्रस्ताव उसकी अनुमति मिलने पर ही पेश हो सकता है। कार्य स्थगन प्रस्ताव अगर मान लो आता है, यानी काम को रोकने से संबंधित, स्थगित करने से संबंधित, यानी जैसे मान लो सभा चल रही है यानी तो उसे कार्य स्थगन का प्रस्ताव पेश होता है, तो वो भी किसकी अनुमति से होता है? अध्यक्ष की अनुमति से। यदि उसकी आज्ञा से कोई विधेयक गजट में प्रकाशित हो जाता है तो उसे पेश करने के लिए किसी प्रस्ताव की आवश्यकता नहीं रहती। यानी अगर मान लो लोकसभा अध्यक्ष की आज्ञा से कोई विधेयक है वो गजट में प्रकाशित हो गया, तो उसे पेश करने के लिए कोई प्रस्ताव की आवश्यकता जरूरत नहीं है। किसी विचाराधीन विधेयक पर वाद विवाद स्थगित करने का प्रस्ताव और उसकी अनुमति उसी से पेश, अनुमति से ही पेश होता है। कोई विचाराधीन विधेयक है और उस पर वाद विवाद करना है या उस पर वाद विवाद को स्थगित करना है तो उसका प्रस्ताव भी कौन, अनुमति कौन देता है? ये लोकसभा अध्यक्ष ही देता है। और वो बजट संबंधी भाषणों की समय सीमा निश्चित करता है। बजट के जो भाषण है उनकी समय सीमा निर्धारण करने का काम भी कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष। संसद और राष्ट्रपति के बीच सारा पत्र व्यवहार किसके द्वारा होता है? राष्ट्रपति, इनके लोकसभा अध्यक्ष द्वारा। यहां से छोटा प्रश्न हो जाता है, संसद और राष्ट्रपति के बीच पत्र व्यवहार किसके द्वारा होता है? लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा। ठीक है। प्रवर समितियों के सभापतियों को कौन नियुक्त करता है? लोकसभा अध्यक्ष नियुक्त करता है। कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष नियुक्त करता है। अगर प्रश्न आ जाता है भारतीय लोकसभा अध्यक्ष की भारत में क्या स्थिति है, उसका वर्णन कीजिए, तो भारत में लोकसभा अध्यक्ष का स्थान बहुत ही सम्मान का है, उसे भारत में 7वां स्थान प्राप्त है। कौन सा स्थान है? 7वां स्थान। अगर यहां से प्रश्न आ जाए कि भारत में 7वां स्थान किसे प्राप्त है, तो वह है लोकसभा अध्यक्ष को, जो कि सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के बराबर है। सर्वोच्च न्यायालय का जो मुख्य न्यायाधीश है उसके बराबर है। और हमारे देश में अध्यक्ष पद के संबंध में काफी सीमा तक इंग्लैंड की परंपराएं अपनाई गई है। भारत की संसदीय व्यवस्थाओं पर ब्रिटिश परंपरा का प्रभाव रहा है, इसलिए स्पीकर की निष्पक्षता को बनाए रखने के लिए संविधान में व्यवस्था की गई। यानी लोकसभा अध्यक्ष की जो कुछ जो अनुच्छेद हैं लोकसभा अध्यक्ष से संबंधित, एक तो है अनुच्छेद 112(3), 112(3, उसके अनुसार स्पीकर का वेतन और भत्ते जो है संचित निधि पर भारित है। यहां से छोटा प्रश्न आ जाता है कि लोकसभा अध्यक्ष के वेतन भत्ते यानी किस पर भारित है, तो वो है संघ की संचित निधि, यानी उसके संचित निधि से वेतन बनाया जाता है। अनुच्छेद 101 में लिखा हुआ है कि उसे केवल समान मत आने की स्थिति में सदन में मतदान करने का अधिकार है। सदन में किसी जैसे बिल पर, किसी विधेयक पर या कहीं जैसे मतदान हुआ है और मतदान जैसे मान लो 200 सदस्यों ने दिया है और उनमें से 100 एक तरफ आ गए, 100 एक तरफ आ गए, तब क्या होता है कि एक जो निर्णायक वोट किसका लगता है, लोकसभा अध्यक्ष का लगता है। तो मतों की स्थिति बराबर होती है। तो ये 101 में लिखा हुआ है, यानी जो है अनुच्छेद 101 के अंतर्गत। अनुच्छेद 94 में एक बात लिखी हुई है, उसके अनुसार उसके पद से ऐसे प्रस्ताव के आधार पर ही हटाया जा सकता है जो कि सदन के द्वारा विशेष बहुमत से पारित, यानी तो अनुच्छेद 94 में लोकसभा अध्यक्ष को हटाने से संबंधित बात है, तो उसे हटाने के लिए विशेष बहुमत पारित किया गया हो तभी हटाया जा सकता है। उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपके अच्छे से समझ में आई है और अगला भाग शीघ्र ही प्रकाशित होगा। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।